हलो एफ्रीवान वेलकम टू ग्लोबल ऑनलाइन दिस इस अंकीता सूद सो आज MP7 पेपर वन प्रपरेशन में आज हम कवर करने वाले हैं फेक्टर्स अफेक्टिंग टीचिंग यानि की शिक्षन को प्रभावित करने वाले कुछ कारक जो की examination point of view से बहुत ही जादा important topic है हर एक चीज़ को हम यहाँ पर simple language में discuss करेंगे और साथ ही मैं आपको बताऊंगी कि इस topic से exam में किस तरह के questions पूछे जाते हैं तो आप सभी students इस session को ध्यान से इन तक देखते रहिएगा तो paper 1 preparation के लिए complete course हमने launch किया है जिसमें की 100% selection की मैं आपको guarantee देती हूँ इसमें आपको full syllabus video lectures में लेंगे जिसमें की smart and short tricks की मदद से आपके सारे concepts हम clear करेंगे full syllabus notes, full syllabus mock test जिसमें से की as it is questions हर बार exam में आते हैं all previous year questions with solution and 2000 plus mcq question bank हम आपको देते हैं जिसमें की हर एक question के answer के साथ आपको detailed में explanation भी मिलती है and इसमें से as it is बहुत बार questions exam में आते हैं जिससे की students का बहुत easily exam qualify हो जाता है and इस complete course को join करने के लिए screen पर देगे किसे भी एक number पर whatsapp की मदद से आप लोग easily contact कर सकते हो generally इसकी fee है 3000 रुपीज लेकिन students आज मैं आपको देती हूँ बहुत ही अच्छा discount यानि कि इस complete course के लिए आपको सिरफ 2000 रुपीज पे करने होंगे जिसकों की लगातार एक साल तक आप use कर सकते हो तो आज ही इस complete course को join करके आप अपना dream पूरा कर सकते हो पेपर बन complete course को join करने के लिए आप global online आपको भी डाउनलोड कर सकते हो जो कि बिल्कुल free app है इसका link description box में मिल जाएगा आप डाउनलोड करने के बाद store section पे जा करके search bar में आपको लिखना है मद्यपरदेश set exam 2023 दिन आपके सामने इसका overview आजाएगा जो कि already हम discuss कर चुके है दिन आपको जाना है इसके content section पर यहाँ पर आप देख सकते हो full syllabus mock test, 2000 plus MCQ PDF and आपको unit wise separate folders मिल जाएगे जिसमें की exam oriented way में यहाँ पे video lectures and notes available है यहाँ पे अगर किसे भी unit पे अगर आप directly click करते हो तो आपको theory lectures, MCQ lectures, full syllabus notes and test series मिलती है जो कि definitely आपके first attempt में भी इस exam में अच्छा score करने में आपको मदद करेगा अपने topic की और जिसमें आज हम बात करेंगे शिक्षन को प्रभावित करने वाले कुछ कारत यानि कि factors affecting teaching अब देखो एक teacher है, एक student है या फिर एक classroom है जहाँ पे multiple students बैठे हुए ठीके, कौन-कौन सी वो चीजें हैं जो कि इन teacher के teaching को effect करती है ठीके, teacher के teaching को effect करती है पहला तो वो teacher के कुछ factors हो सकते हैं जैसे कि teacher को subject का knowledge ही नहीं है teacher को पढ़ाने में interest ही नहीं है teacher की health issues चल रहे हैं, कुछ भी हो सकते है तो ये सारे teacher के point of view से कुछ factors हो सकते हैं जिससे कि उनकी बच्चों की पढ़ाई में प्रभाव पढ़ रहा है दूसरा learner के point of view से अगर हम देखें तो ये हो सकते है कि learner को पढ़ने में interest ही नहीं है ठीके दूसरा हो सकते है कि learner को teacher के पढ़ाने का तरीका पसंद नहीं आ रहा या तीसरा ये हो सकता है कि learner को जिस language में teacher पढ़ा रही है जिस तरह से examples दे करके teacher पढ़ा रहे हैं वो पसंद नहीं है and तीसरा factor हो सकता है environment related factor जैसे कि जस जगह पे मालीजे ये class चल रही है उदर आसपास बहुत ही ज़ादा sure है ठीक है वहाँ पे बिलकुल peaceful environment नहीं है या फिर जहाँ पे teacher ने पढ़ाना है वहाँ पे उनके पास blackboard, whiteboard ये सब चीज़ें हैं ही नहीं तो इससे क्या होगा ये सारे वो कारक होते हैं जिसकी वज़ा से एक teaching process effect करता है students अच्छे से चीज़ों को नहीं समझ सकते इस तरह से questions exam में आते हैं कुछ real life examples आपको बताए जाएंगे exam में और आपको बताना है कि ये जो factor है ये किस से relate करता है teacher से, learner से या फिर environment से तो आगे इस वीडियो में मैं आप लोगों को one by one इन चीज़ों को detail में discuss करूंगी आपको सभी की सभी points जो है वो note करने हैं exam में जरूर पूछे जा सकते हैं तो सबसे पहले हम teacher के point of view से बात करते हैं तो पहला factor हो सकता है educational qualification and subject knowledge यानि कि शेक्षिक योग्यता और विशे का घ्यान अब जैसे कि मैं आप लोगों को you just in it paper one पढ़ा रही है अगर मालीजे मेरी खुद की qualification 12th है ठीक है, साथ ही मुझे paper one में teaching aptitude और इन चीज़ों का knowledge बिल्कुल भी नहीं है तो क्या मैं आपको अच्छे से पढ़ा पाऊंगी नहीं पढ़ा पाऊंगी ये तो ऐसा रहेगा कि या तो मैं cramming करूंगी या फिर मैं कहीं से copy paste करके as it statements बोलूंगी तो ये चीज़ें बहुत effect करती हैं एक अच्छी teaching process को दूसरा है awareness of learner factors यानि कि सीखने वाले कारकों के बारे में जाग रुपता अब यहाँ पर ये चीज़ बहुत important है अब जैसे देखो इसका एक example बताती हूँ जैसे अभी हम लोग आपके लिए new batch लेकर आए हैं तो हमें पता है कि new batch जो भी students करते हैं वहीं दूसरी तरफ जो भी September में exam होना है तो उन students के लिए हमने 30 days course लाया है क्योंकि हमने आपको ध्यान में रखा कि 30 दिन हमारे पास है तो detail में हम चीज़े नहीं पढ़ा सकते तो उसमें हम आपको सिर्फ important चीज़े और सिर्फ revision करवाएंगे previous year questions के थूँ तो इस तरह से रहता है तो एक अच्छा teacher वो होता है जो कि learner के factors से aware हो उनको पता हो कि किस तरह से किस situation में एक learner को पढ़ाया जा सकता है तो students I hope यह जो real life examples में आपको दे रही हूँ इनकी help से आप लोग और अच्छे से चीज़ों को समझ रहे हो और रियाद रख पाओगे अब यह चीज़ जादा matter नहीं करती बस यह रहता है थोड़ा सा कि जो teacher first time अगर पढ़ा रहे हो तो वो थोड़ा सा confused रहते हैं थोड़ा सा उनको concept clear करने में रिया लाइफ examples present करने में दिक्कत रहती है बाकी इसका कोई issue नहीं होता knowledge आए जितना मर्जी हो बढ़ फिर भी कहीं ना कहीं experience count होता यह है next है parental expectations यानि कि माता पिता कि आप एक शाय next है teaching skills एक teacher में teaching skills होनी चाहिए अब teaching skills में यहाँ पे जब हम बात करते हैं तो सबसे पहले यही बात आती है कि कैसे एक teacher अपने student के सामने अपनी बात present करता है अपनी बात को present करने का तरीका is called teaching skills अब जैसे मुझे knowledge माननी चे बहुत है मेरी qualification भी ठीक है यो जैसे नेट पढ़ा सकती हूँ मैं लेकिन मेरी teaching skills नहीं है मुझे नहीं आ रहा कि मैं कैसे अपनी बात बच्चों के सामने रखूँ कैसे real life examples generate करूँ तो यह factor बहुत important होता है जो कि एक teaching को खराब कर सकता है methods of teaching methods of teaching में बहुत से methods होते हैं तो यहाँ पर ऐसा नहीं होता कि एक teacher को हमेशा जिन्दगी पर एक ही method यूज करके students तक knowledge अपना share करना है ठीक है वो depend करता है student पे वो depend करता है learner पे कि वो किस method से सीखना चाहते हैं अब जैसे मैं आप लोगों को online पढ़ा रही हूँ ठीक है तो हो सकता है कि method आपको पसंद ना रहा हूँ आप में से बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जो कि offline learning पसंद करते होंगे ठीक है यह हो सकता है कि बहुत से students ऐसे होंगे जो कि theory और detail में पढ़ना पसंद नहीं करते वो लोग सिरफ previous year questions या फिर अगर हम बोलें तो MCQs की help से पढ़ना पसंद करते हैं तो यह हो सकते methods of teaching तो एक teacher को समय समय पे अपने teaching methods को अपने teaching styles को change करना चाहिए ताकि उस batch में उस classroom में जितने भी students हैं किसी को भी problem ना हो सब अपने level पे चीज को पसंद कर सके next है कि बच्चों के साथ एक friendliness होनी चाहिए कि अच्छे से अगर यह especially offline batches में काम करता है कि हम एक दोस्त की तरह आपको पढ़ाएं और हमारी approach भी आप पे होनी चाहिए ऐसा नहीं है कि दोस्ती दोस्ती में ही हम respect अपनी खो बैठे या फिर हम जो पढ़ाना चाहते हैं जिस काम के लिए हम यहाँ पे आएं है वो हम पूरा ना करें तो friendliness के साथ-साथ approachability यानि की पहुँच होना भी बहुत ज़रूरी है कि हम कैसे students के साथ दोस्ती भी रखें उनको थोड़ा डरा के भी रखें उनको ये चीज़ पे भी रखें कि ये सम teacher ही है और जो हम कहेंगी वो आपको करना ही पढ़ेगा नेक्स्ट है personality and behavior तो एक teacher का personality उनका behavior उनका बात करने का तरीका उनकी अपनी बात को present करने का तरीका ये भी बहुत important होता है अब आप बोलोगे कि हमें तो पढ़ने से मतलब है teacher के personal behavior और इन चीज़ों से हमें क्या मतलब तो देखो आप अगर एक teacher आपके सामने आजाए वो बहुत ही सुस्ती में है वो बहुत ही slow motion में पढ़ा रहे हैं कि नहीं मेरा मन नहीं है मेरी तबिया ठीक नहीं है मैं नहीं पढ़ाना चाहती जबरदस्ती लाया है तो students भी active नहीं रह पाएंगे वहीं अगर एक teacher बहुत ही ज़ादा active है तो उसका interest और उसका जो strength है वो देख करके students या learners भी खुद activate हो जाते हैं कि नहीं हमें भी पढ़ना है and behavior यहाँ पर क्यों important है मालीच यह एक teacher है जो कि बहुत ही एक शांत behavior के लोग होते हैं न कि आराम से पढ़ाएंगे आप मुसे जितनी मर्जी बार questions पूछो हम आपको answer देंगे इस तरह से cool and calm behavior वाले जो teachers होते हैं तो बहुत अच्छे रहते हैं students के लिए वहीं अगर कोई teacher है जिसको एकदम से गुसा आजाएगा कि अभी तो मैंने आपको यह topic करवाया आप फिर पूछ रहे हो फिर मुझे repeat करने को बोल रहे हो तो यह behavior अच्छा नहीं होता तो इसलिए एक teacher की personality और उनका behavior अच्छा होना smooth होना बहुत ज़रूरी है ठीक है नेक्स है discipline येस अगर पता है हमारी 6 बजे class है तो as it is आपको 6 बजे हमारी वीडियो मिलनी ही चाहिए ऐसा नहीं है कि 6 बजे students wait कर रहे हैं मेरी वीडियो 7 बजे 8 बजे अगर आप लोगों को भी ये सारी चीज़े ध्यान में रखनी है अगर आप एक अच्छा teacher बनना चाहते हो next है economic factors की आर्थिक कारत क्या हो सकते एक teacher के वो भी important होता है अब students यहाँ पे देखो आपके सामने कुछ points जो मैंने discuss किये ये points total sorry ये 10 points है 9 और ये 10 ठीक है total 10 points है अब आपको क्या करना है पहले कर ये points याद रखने है दूसरा इसके साथ जो मैंने आपको real life example के थ्रूँ चीज़ें बताई है आपको उनको भी याद रखना है क्यों याद रखना है क्योंकि होता क्या है exam में आपको real life example दिया हो गए और आपको पूल जाएगा कि teaching के point of view से कौन सा factor यहाँ पे यूज होता है next है learner की अगर बात करें learner यानि कि एक student का maturity उसकी age motivation previous learning यानि कि पहले से उस topic के बारे में कितना knowledge है वो important होता है कितना intelligent student उनका mental health अगर मतलब कई लोग बच्चे भीमार रहते हैं तो वो नहीं चीज़े समझ सकते किसी की mental health ठीक है तो वो जल दी से चीज़े समझेगा physical need, diet and nutrition, attention and interest यह बहुत important है जो attention और interest के साथ पढ़ता है वो learner हमेशा successful होता है अभी जैसे अगर आप लोग वीडियो अच्छे से नहीं देख रहे हो वस note करने पर ध्यान दिया है सामने टीवी लगा रखा है, mobile चला रखा है तो मतलब आप लोग ध्यान नहीं दे रहे हो आप अभी पढ़ोगे, रात तक यह topic भूल जाओगे अभी आप लोग क्यों इस level पे हो कि आप अपने आपको एक teacher की point of view से भी देख रहे हो एक learner के point of view से भी देख रहे हो ठीक है, तो दोनों चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है यह समय ऐसा है नेक्स है goal setting आपको अपने goal लेकर के चलना है कि आज राज तक हम यह topic complete करना है one month में हमें यह topic यह units complete करनी है levels of aspiration and factors affecting teaching related to the learners तो यह सारी चीज़े हैं जो कि एक learner के point of view से important है यानि कि age की अगर हम बात करें माल लीजे कोई 10 साल का बच्चा है उसको मैं UGIS net में पढ़ाने लग गई research attitude बढ़ाने लगी तो क्या वो समझेगा नहीं समझेगा तो यह factors होते हैं जो कि एक learner को effect करते हैं maturity अगर student mature है वो समझता है कि उसके लिए क्या अच्छा है क्या गलत है क्या important है क्या नहीं है यह सब चीज़ें होती है next है support material यानि कि सहायक समगरी कौन कौन सी चीज़ें एक teacher को अच्छी teaching में एक अच्छी teaching में help करती है ताकि वो अपनी बाद students तक पहुंचा सके उसको बोला जाता है सहायक समगरी जैसे कि अभी मैं आपको पढ़ा रही हूँ तो मेरा laptop एक सहायक समगरी है मेरा pen tab एक सहायक समगरी है इंटरनेटिक सहायक समगरी है और हम बोल सकते हैं कि जो भी softwares में use करती हूँ ठीक है जैसे audio है यहाँ पर videos चलो हम use नहीं कर रहे हैं online tutorial, open journals, online test यह सारे teaching aids है इसको हम support material बोलते हैं it increases the effectiveness of teaching learning process and makes achievement of learning easier ठीक है तो यह चीज़ें बहुत help करती है अगर मेरे पास ही सब नहीं होता माली जो में पास laptop है बट में पास internet नहीं है तो क्या यह support material किसी काम का था नहीं था ठीक है, तो एक support material दूसरे पे हमेशा dependent होता है next बात करते है teacher student relationship की यहाँ से भी a question exam में पूछा जाता है कि कैसा relation होना चाहिए good support, दोनों को एक दूसरे को support करना है teacher, एक student को support करे कि हाँ आज आप homework नहीं कर पा रहे हो आपको कौन सी चीज समझ नहीं हारी मैं एक, दो, तीन, हर बार आपको समझाऊंगी student को यह support करना चाहिए कि कई बार teacher कुछ चीज मिस कर जाते है या कुछ भी गलत हो जाता है पढ़ाते-पढ़ाते कुछ misunderstanding हो जाती है तो वहाँ पर student को एकदम से हल्ला नहीं कर देना चाहिए उनको patience के साथ support करना चाहिए next है authority as a non-parental adult so non-parental adult की authority होती है teacher के पास तो उस चीज को भी ध्यान में रखना चाहिए self-discovery to adjust in social environment so इनका यह होना चाहिए कि हमें सामाजिक वातावरण में एक दूसरे का सयोग करके दोनों को वहाँ पे अच्छे से रहना है school में भी यही होता है na teacher student अकर अच्छे से रहेंगे तो ही अच्छी teaching अच्छी learning हो पाईगी आपस में वो लड़ते जगड़ते रहेंगे कि आज teacher ने complaint कर दी आज बचों ने complaint कर दी तो वो पूरा environment जो है खराब रहता है उसमें सबसे दादा effect पड़ता है teaching learning में positive relationship works well in developing students ठीक है हिंदी में आप देख सकते हो simple languages में है develops a proper learning structure for positive outcomes ठीक है प्रॉपर learning structure होना चाहिए जैसे हमने बना रखा है कि हमें एक unit आपको कम से कम 15 lectures में complete करवानी है उसके बाद फिर हम previous year questions and mcqs पे जाएंगे तो ये एक learning structure हमने बना रखा है कि इस तरह से हम next exam तक आपकी paper 1 की 10 units cover करवाएंगे तो ये बहुत important होता है अगर आपका एक positive outcome आपको दिखाना है so ये question exam में आ सकता है जैसे कि 5 statements है मान लीजे ये as it is statements exam में आगी आपको बताना है कि teacher student relationship के point of view से कौन कौनसी statements true है कौन कौनसी statements false है right so I hope students यहां तक जो भी चीजे हैं या आप अच्छे से समझ चुके हूँ अब आती है institutional facilities जैसे कि institution में आपको classroom, labs, audio, video, presentation room seminar, library ठीक है ये सब चीजें अगर provide करवाई जाती है तो teaching और बहतरीन होती है नहीं है अगर बोलते हैं खूले में class लगाओ तो वहाँ पे तो गाड़ियों का शोर इसका शोर वो नहीं हो सकता तो ये चीजें हैं आपने इनको बस याद रखना है teacher administration relationship यानि कि शिक्षक और प्रशासन का संबंध कैसा होना चाहिए उसमें professionalism पे ध्यान दिया जाता है कि एक teacher professional होना चाहिए चाहे फिर administration में उसके खुद के family से कोई हो तो वो अगर जितना professional रहेगा उतने अच्छे से teaching हो सकती है उतने active और उतने हर चीज अच्छे से हो सकती है तो अच्छे education अच्छे अपने goals को पूरा करने के लिए ये relationship बहुत ही जादा important होता है तो ये थी students आज की वीडियो जो की बहुत ही जादा important थी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है जो भी मैंने आपको पढ़ाया है वो आपको बहुत पसंद आया है कोई doubt है तो भी आप मुझे comment कर सकते हो अगर वीडियो पसंद आई है तो भी comment कीजिए daily शाम को 6 बजे में आप सभी के लिए इसी तरह के lectures लेकर आऊंगी बिल्कुल free lectures है आप चाहो तो इसको हमारी app जो की global online app है description box में आपको link मिल जाएगा उस app में जाकर के भी आप इन lectures को देख सकते हो so thank you so much for watching this video and I wish you all the way